देखिए, जब आप कभी भी किसी नेशनल लेवल के इंस्टीट्यूट्स में, जैसे नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा है, FTII है, भारतेंदु नाट्य अकेडमी है, इन इंस्टीट्यूट्स में एक्टिंग के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो आपको हिंदी आना ज़रूरी है। लेकिन आपको हिंदी में फ्लुएंसी होना भी इतना भी ज़रूरी नहीं है। कई बार देखा गया है, मैंने खुद देखा है कि कुछ स्टूडेंट्स जो हैं वो अलग-अलग प्रांतों से आते हैं। कोई बंगाल से आता है, आसाम से आता है, मणिपुर से आता है, केरल से आता है, तमिलनाडु से आता है, पंजाब, कश्मीर, कई बार Mauritius, even other parts of the Asian countries से भी आते हैं लोग। तो उनको हिंदी तो नहीं आती है और ऑब्वियस है, अगर जो आदमी जिस प्रदेश में पलेगा बढ़ेगा उस प्रदेश का इन्फ्लुएंस उसकी हिंदी पे होगा ही, दैट इज क्वाइट नेचुरल। लेकिन आपका काम बतौर स्टूडेंट ये है कि जब आपको ऐसे इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिल चुका है, आपके हिंदी के अच्छे एक्सेंट को ना देखते हुए, तो अब ये स्टूडेंट की जिम्मेदारी बन जाती है कि ऐसे इंस्टीट्यूट में एडमिशन मिलने के बाद मैं अपनी हिंदी कैसे सुधार सकता हूं, उसमें फ्लुएंसी कैसे ला सकता हूं, मेरे प्रदेश का जो एक्सेंट है वो खारिज करके मैं कैसे अच्छी जो एक हिंदुस्तानी भाषा है उसको मैं बोल सकता हूं। और एक्टर्स लोग ऐसा करते हैं क्योंकि NSD जैसे इंस्टीट्यूट्स में हिंदी नाटक होते हैं, तो अगर आपको हिंदी नहीं आती तो आपको रोल कैसे मिलेंगे? तो जाहिर बात है कि आपको एडमिशन लेते वक्त हिंदी में फ्लुएंसी की शायद जरूरत ना पड़े, लेकिन आपकी जिम्मेदारी है कि एडमिशन लेने के बाद आपको अपनी हिंदी पे काम करना है, तभी आप बाहर जाके एक प्रोफेशनल एक्टर बनोगे आप और नेशनल लेवल पे काम पर, कर पाओगे। So it's better to have fluency in Hindi while taking admissions in such big institutes. Thank you.